Hello friends, welcome to Uttarakhand achiever. और आपकी जो सीरीज़ चल रही है क्वेश्चंस की, उत्तराखंड क्वेश्चंस की, उसको आगे बढ़ाते हुए जो आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है वो है आपका उत्तराखंड राज्य में वैट कर कब से लागू किया गया था। अब आप जानते हैं वैट कर सब हटा के एक जुलाई 2017 से जीएसटी लागू कर दिया गया है पूरे भारत में। तो उससे पहले कर होता था एक, जो वैट कर होता था वो उत्तराखंड में कब लागू किया गया? तो वो कब लागू किया गया है? वो लागू किया गया है एक अप्रैल 2005 को। तो इसका ऑप्शन कौन सा हो जाएगा? एक अप्रैल 2005, बी ऑप्शन। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके पास, शंकर गुफा कहाँ स्थित है? तो जो शंकर गुफा है आपकी वो स्थित है देवप्रयाग में। कहाँ स्थित है शंकर गुफा? देवप्रयाग में। अब देवप्रयाग से हमें बहुत सारे फैक्ट्स याद रखने हैं, वो है देवप्रयाग में दो नदियों का संगम है। वो दो नदियाँ कौन कौन सी हैं? भागीरथी और अलकनंदा। वहीं जो अलकनंदा है उसको बहू कहा जाता है और जो भागीरथी है उसको सास कहा जाता है। और इस संगम को एक और नाम से जा, जाना जाता है, वो है आपका सास बहू संगम। अब क्या होता है, यहाँ से भागीरथी आती है और यहाँ से अलकनंदा आती है, और यहाँ इसके आने के बाद यहाँ पे क्या आपका देवप्रयाग है, और यहाँ आने के बाद ये क्या कहलाती है? गंगा कहलाती है। अब जो यहाँ से जो भागीरथी से आती है, यहाँ पे एक कुंड पड़ता है, उस कुंड को बोलते हैं ब्रह्मा कुंड। क्या कहते हैं? ब्रह्मा कुंड। वहीं जो हमारे अलकनंदा की साइड पे, जहाँ पे संगम उससे थोड़ा सा पीछे अलकनंदा की साइड पे एक कुंड है जिसको बोलते हैं हम लोग वशिष्ठ कुंड। क्या कहते हैं? वशिष्ठ कुंड। तो ये ध्यान रखना, ये दो कुंड क्या हैं आपके पास, यहाँ संगम से थोड़ा सा पहले हैं, एक अलकनंदा की साइड है वशिष्ठ कुंड, और जो देव भागीरथी की साइड है वो कौन सा है आपके पास? भागीरथी की साइड है आपके पास ब्रह्मा कुंड। ये आपको फैक्ट याद रखना है। दूसरा फैक्ट जो आपको याद रखना है, देवप्रयाग में एक हमारा बहुत फेमस मंदिर है, दो मंदिर वहाँ फेमस हैं, एक तो सूर्य मंदिर है और दूसरा वहाँ पे जो फेमस है वो है रघुनाथ मंदिर। जो रघुनाथ मंदिर है ये राम भगवान जी ने बनाया था जब वो रावण को मार के आए थे, मतलब उनके याद में बनाया बनाया गया था ये। और बनाया किसने था? आदिगुरु शंकराचार्य जी ने बनाया था। और ये किस शैली में है? द्रविड़ शैली में है। किस शैली में है? द्रविड़ शैली में है ये मंदिर। तो ये आपको ध्यान रखना है। इससे पहले जो हमारे पास देवप्रयाग था वो किस नाम से जाना जाता था? सूरदर्शन। सूरदर्शन नाम से देवप्रयाग जाना जाता था। अब आपको ये ध्यान रखना है, बाकी जो रघुनाथ मंदिर जो भी बताया मैंने आपको, रघुनाथ मंदिर जो रघुनाथ मंदिर है, रघुनाथ मंदिर के द्वार पे कुछ लिखा हुआ मिलता है, तो वो किसने लिखा था? वो लिखा था मथुरा वैराड़ी ने। किसने लिखा था? मथुरा वैराड़ी ने। ये मथुरा वैराड़ी कौन थी? जो माधो सिंह भंडारी जी थे उनकी पुत्र वधू थी। ठीक है, ये आप ध्यान रखना। और मे भी यहाँ पे कहा जाता है कि देवप्रयाग का नाम देवप्रयाग इसलिए पड़ा होगा क्योंकि यहाँ पे एक देव शर्मा नामक व्यक्ति ने सतयुग में क्या किया थी? तपस्या की थी। अब आपको ये भी ध्यान रखना है कि जो हमारा देवप्रयाग है वहाँ पे एक प्रयोगशाला है जिसको हम वेदशाला बोलते हैं, वो है हमारे पास हिमालय नक्षत्र नक्षत्र वेधशाला, हिमालय नक्षत्र वेधशाला। तो ये भी कहाँ है आपके पास? देवप्रयाग में ही है। और एक और चीज़ है देवप्रयाग में, वो है आपके पास राष्ट्रीय संस्कृत संस्थान, राष्ट्रीय संस्कृत संस्थान, राष्ट्रीय संस्कृत संस्थान। और संस्कृत संस्थान के आगे ये भी है आपके पास श्री रघुनाथ परिसर, श्री रघुनाथ परिसर। तो रघुनाथ से आपको ध्यान हो जाएगा कि वहाँ रघुनाथ मंदिर पड़ता है, तो वहाँ पे क्या होगा हमारे पास, ये होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके पास, कांतेश्वर महादेव मंदिर कहाँ स्थित है? जो कांतेश्वर मंदिर है वो कहाँ स्थित है आपके पास? चंपावत में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके पास, राज्य में कुल कितने राष्ट्रीय मार्ग हैं? तो राज्य में कितने, कुल कितने राष्ट्रीय राजमार्ग हैं? राष्ट्रीय राजमार्ग जैसे आपने सुना होगा, बद्रीनाथ, जो ये बद्रीनाथ रोड है हमारी, वो भी राष्ट्रीय राजमार्ग है। तो ऐसे हमारे पास बहुत सारे राष्ट्रीय राजमार्ग होते हैं। तो हमारे पास जो उत्तराखंड में है वो कितने हैं हमारे पास? चौदह राष्ट्रीय राजमार्ग हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, टिहरी परियोजना शुरू में कितने मेगावाट की थी? तो जो टिहरी परियोजना है वो शुरू में कितने मेगावाट की थी? 600 मेगावाट की थी। उसके बाद यहाँ 1988 में क्या किया था, केंद्र सरकार ने इसको क्या कर दिया था, अपने अंडर ले लिया था। और उसकी अपने अंडर लेने के बाद क्या हुआ था, उस टाइम पे क्या हुए थे, रशिया के साइंटिस्ट, रस, रशिया के क्या आए थे, प्रेसिडेंट आए थे। उसके बाद यह कितने मेगावाट की हुई, 2400 मेगावाट की हुई। और ये पूरे एशिया में पहले नंबर की सबसे क्या है हमारे पास टॉलेस्ट या फिर हाईएस्ट में क्या बना हुआ है, डैम बना हुआ है। और पूरे विश्व में चौथे नंबर पे है। लास्ट क्लास में वो सिक्स्थ नंबर पे हो गया था, पर वो कितने नंबर पे है विश्व में, चौथे नंबर पे हमारे पास क्या है, टिहरी डैम, डैम जो है वो क्या है हमारे पास हाईएस्ट में, हाइट में सबसे ऊंचे में, मतलब जो चौथे नंबर पे क्या है, ये सबसे ऊंचा डैम है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके पास, अल्मोड़ा के झिरोला व पिथौरागढ़, जो अल्मोड़ा के झिरोला व पिथौरागढ़ के चंडाक में कौन से कारखाने हैं? तो किस किस कारखाने के लिए ये जाना जाता है? ये दोनों जगह, ये दोनों जगह जानी जाती है मैग्नेसाइट के लिए। किसके लिए जानी जाती है? मैग्नेसाइट के लिए जानी जाती हैं। अब अल्मोड़ा से आपको एक और चीज़ याद रखनी है, जो अल्मोड़ा है वो उसको हम क्या कहते हैं, ताम्र नगरी भी कहते हैं। अल्मोड़ा को क्या कहते हैं, ताम्र नगरी भी कहते हैं, क्योंकि यहाँ पे क्या होता है, ताम्र का उत्पादन क्या होता है, बहुत ज़्यादा होता है। ठीक है, अब आपको अल्मोड़ा से आपको दो तीन फैक्ट और याद रखने हैं कि अल्मोड़ा में क्या-क्या चीज़ें हैं। तो अल्मोड़ा में सबसे पहले अल्मोड़ा किस नाम से जाना जाता था? पहले राजापुरा नाम से भी जाना जाता था। किस नाम से? राजापुरा नाम से भी जाना जाता था। तो उसके बाद सबसे पहले यहाँ पे क्या हुआ था, यहाँ पे किसका जिला का बना ये, ये बना था इक्यानबे एटीन हंड्रेड नाइन्टी वन से, और नाइन्टी टू क्या बना था, ये जिला बन गया था।
यहाँ पे बहुत सारे क्या है, किले हैं, जैसे हो गया आपको खगमरा का किला जो भीष्म चंद्र ने बनाया था, लाल मंडी का किला जिसको कल्याण चंद्र ने बनाया था, मल्ला महल का किला जिसको रुद्रचंद्र ने बनाया था, ऐसे बहुत सारे किले भी क्या आते हैं आपके अल्मोड़ा में आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके पास, गढ़वाल एंशियंट एंड मॉडर्न के लेखक कौन है? तो इसके लेखक कौन है? लास्ट क्लास में देखा था कौन है? पातीराम जी हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके पास, हरिद्वार में शांति कुंज की स्थापना किसने की थी? तो ये आप सब जानते हो किसने की थी, पंडित श्री राम ने की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके पास, मधुमिता बिष्ट किस खेल से संबंधित हैं? तो जो मधुमिता बिष्ट हैं वो किस खेल से संबंध रखती हैं? तो ये किससे खेल से रखती हैं? ये बैडमिंटन से रखती हैं। किससे रखती हैं? बैडमिंटन से संबंध रखती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके पास, मातृ का ताल, मातृ का ताल कहाँ स्थित है? जो मातृ का ताल है वो चमोली डिस्ट्रिक्ट में स्थित है। कहाँ स्थित है? चमोली डिस्ट्रिक्ट में स्थित है। और जो ये था आपके पास चालीस क्वेश्चन आपके पास जो ये वाला पेपर था उसमें उत्तराखंड के थे और बाकी क्वेश्चन आपके हिंदी के हैं। तो thanks for watching.